Hey guys, this is 10R Footballer, welcome back to channel. आज के इस वीडियो में मैं एक सीरियस इशू को डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या trial me paisa lagta hai, कि क्या आप पैसा देके football प्लेयर बन सकते हैं, पैसा देके आप आई लीग या आई लीग सेकेंड डिवीज़न खेल सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आज आपको इन डेप्थ डिस्कशन में बताऊंगा कि क्या ये सचमुच मुमकिन होता है, क्योंकि कई लोगों ने मुझसे पूछा था कि भैया इस टॉपिक पर वीडियो बनाओ कि क्या football में सचमुच पैसा लगता है, क्या trial me paisa lagta hai, क्या आई लीग सेकेंड डिवीज़न या आई लीग में खेलने के लिए पैसा लगता है। तो इस बा-, इसके बारे में मैं आज आपको फुल डिटेल दूंगा। देखिए, इसके अलावा मैं सबसे पहले ये क्लियर कर दूं कि अगर ये कोई क्लब के मेंबर या क्लब के कम्युनिटी, कमेटी मेंबर का कोई ये वीडियो देखता है, उस तक पहुंच जाता है, तो इसको सीरियसली मत लीजिएगा। मैं एक सिर्फ इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं प्लेयर्स के लिए कि इस तरीके से भी आप कुछ कर सकते हैं अगर आपको football प्लेयर बनना है तो, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं लास्ट में बताऊंगा कि मेरा ओन एक्सपीरियंस क्या था जब मैं आई लीग सेकेंड डिवीज़न का trial देने गया था, तो मेरे साथ क्या हुआ था, मैं उसको लास्ट में बताऊंगा। देखिए, होता क्या है, कई जो क्लब होते हैं आई लीग या आई लीग सेकेंड डिवीज़न में या फिर स्टेट लीग में या फिर यूथ लीग में, वो इकोनॉमिकली या बजट से थोड़ा सा कमज़ोर होते हैं। हाँ, कमज़ोर होते हैं, तो उन लोग का थोड़ा जो अर्निंग का होता है वो लोग इस टाइप से, इस वाले मेथड से ट्राई करते हैं कि trial में, सिलेक्शन में कुछ प्लेयर से पैसा लिया जाए। देखिए, हर क्लब में ऐसा नहीं होता, आप हर क्लब को मत लीजिएगा, क्योंकि, अ, हर क्लब में ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो बेस्ट क्लब होते हैं वो लोग सिर्फ और सिर्फ रियल टैलेंट और रियल हार्डवर्क को देखते हैं। लेकिन कुछ क्लब, कुछ की मैं चुनिंदा क्लबों की मैं बात बता रहा हूँ जो आई लीग या आई लीग सेकेंड डिवीज़न या स्टेट लीग में होते हैं, जो पैसा लेके trial कंडक्ट कराते हैं, पैसा देके आपको प्लेयर बना सकते हैं। अब होता क्या है, मैंने आपको बताया कि इकोनॉमिकली जो कमज़ोर होते हैं वो लोग यही करते हैं कि आप trial कंडक्ट कराएंगे, उसके अलावा वो कई प्लेयर्स को सिलेक्ट करेंगे, उनमें से जो लोग पैसा फिर अफोर्ड कर पाते हैं उन लोगों को ही वो लोग अपने क्लब में सिलेक्शन कंफर्म करा देते हैं और अपने क्लब में शामिल कर लेते हैं। ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आप पैसा दे के इनके स्क्वाड में शामिल होके आप खेलने ही लगेंगे, इनकी प्लेइंग 11 में ही शामिल हो जाएंगे, ऐसा भी कंफर्म नहीं होता है कि आप ऐसा कर सकते हैं। ये आपको अपने स्क्वाड में ले लेंगे, अपने साथ ले लेंगे, आपको अपने साथ ट्रेनिंग कराएंगे, आपको हर चीज़ देंगे, आपको एकोमोडेशन देंगे। बाकी ये कंफर्म नहीं बता सकता कि आपको वो लोग अपने साथ ही खिला लेंगे या प्लेइंग 11 में रख लेंगे। फिर उसके बाद आप पे निर्भर करता है, अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो आप लोग अच्छा परफॉर्म करिए तो आपको डेफिनेटली खेलने का मौका मिल सकता है। ये सिर्फ इंडिया बस में नहीं होता है, ये कई जगह होता है। इंडिया से बाहर जाएंगे तो कई जगह ये स्कैम होता है। देखिए, स्कैम ही है, स्कैम ही कहना चाहिए, घोटाला ही है कि ये लोग करते हैं, ये गलत है, लेकिन क्या करें, करते हैं आप, क्योंकि जो कई लोग होते हैं, जो क्लब के ओनर होते हैं वो तो लगभग बिजनेसमैन होते हैं, और बिजनेसमैन को क्या हमेशा पैसा ही दिखता है, तो उन लोग को प्लेयर नहीं दिखता, उनको पैसा दिखता है। तो कई होते हैं जो ये लोग करते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर कोई करता है। देखिए, आईएसएल में ऐसा नहीं है, इंडिया में ना इंडियन football तक आप ऐसे पहुंच सकते हैं। आपको आईएसएल में खेलना है तो आपको हार्डवर्क करना होगा, पैसा नहीं पहुंचा सकता।
हाँ, आई लीग सेकेंड डिवीज़न या आई लीग के लिए मैं मानता हूँ कि ये होता है। देखिए, मैं थोड़ा अपना एक्सपीरियंस बताऊं कि जब मैं आई लीग सेकेंड डिवीज़न का एक trial देने गया था तो मेरे साथ क्या होता है। देखिए, जब मैं trial देने गया था तो कई थे, लगभग सौ डेढ़ सौ प्लेयर थे। सौ डेढ़ सौ प्लेयर में लगभग पचास प्लेयर स्काउट किए गए, ठीक है। आई लीग सेकेंड डिवीज़न का मैं बता रहा हूँ, लगभग पचास प्लेयर को स्काउट किया गया था। उसमें से सेलेक्ट कितने होने थे, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह प्लेयर को सेलेक्ट करना था। पचास, देखिए डेढ़ सौ बच्चों में उनने स्काउट किए पचास, और पचास में से अब सिर्फ पंद्रह प्लेयर ही सेलेक्ट होने वाले थे। उसके अलावा फिर जब trial देके हम लोग जब बैठे, उसके अलावा फिर ये लोग जो trial कंडक्ट कराए थे उनकी फिर डिस्कशन हुआ आखिरी में जाके। तो आप मान नहीं सकते उस चीज़ में, वहाँ मुझे उस स्पॉट में पता चला कि भाई ये भी होता है football में। मैं एकदम से शौक था जब वो लोग आए वापस। फिर उनने क्या डिमांड रखी कि जो लोग लगभग एक लाख रुपए की डिमांड रखी कि एक लाख रुपए जो भी अफोर्ड कर सकते हैं वो लोग इस trial में कंफर्म रहेंगे। तो भाई जो लोग कर सकते थे वो लोग उस trial में गए, उस trial में उन्होंने कंफर्म किया है, क्लब से जुड़ गए। अब हम जैसे लोग तो कर ही नहीं पाएंगे, तो वो कर ही नहीं पाए। अब हम लोग वहाँ से निराश हताश लौट आए कि भाई हम तो ये कर ही नहीं सकते, हमारे पास इतना है ही नहीं पैसा कि हम दे सकें। तो वहाँ पे जाके मेरे को वो चीज़ पता चली कि भाई ऐसा भी होता है। तो ये गलत है, लेकिन क्या कर सकते हैं, अब ऐसा करते ही हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया जो क्लब के ओनर होते वो तो लगभग बिजनेसमैन होते, उनको प्लेयर से ज़्यादा तो बिजनेस दिखता है, पैसा दिखता है, तो वो लोग करते हैं। उसके अलावा ऐसा नहीं है कि आप हर जगह कर सकते हैं, आपको हार्ड वर्क, अगर आप वहाँ पे अच्छा खेलते तो आपको डेफिनेटली वो लोग सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि वो लोग खुद चाहते हैं कि अच्छे प्लेयर हमारे पास आएँ, टॉप बेस्ट प्लेयर, क्योंकि उसके माध्यम से ही तो उसकी रेवेन्यू वगैरह स्टार्ट हो सकती है। क्योंकि जो अच्छा खेलेगा वो क्लब अच्छा करेगा और ऊंचाइयों में जाएगा तो उसकी मार्केटिंग हमेशा बढ़ेगी, तो वो अच्छा करेगा, अच्छा पैसा कमाएगा। और बाकी जो थोड़ा लो लेवल होता है तो वो लोग ऐसे उन्नीस बीस प्लेयर होते हैं, उनको ये सब कर लेते हैं कि आप पैसा दे के कर सकते हैं। देखिए, ऐसा भी नहीं है कि पैसा आपको हर जगह ले जाएगा। देखिए, आप आई लीग या आई लीग सेकेंड डिवीज़न तक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ऊपर खेलना है और अच्छा खेलना है, आईएसएल में जाना है, इंडियन टीम में जाना है, तो आपको वहाँ मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आप आगे पहुँच सकते हैं। बाकी नहीं तो पैसा दे के आप वहीं अटके रहेंगे, आगे बढ़ेंगे ही नहीं, वहीं खेलते रहेंगे। और ऐसा भी नहीं है कि आपने सुबह सुबह सोचा कि भाई आज मेरे को footballer बनना है, तो आप गए, आपके पास पैसे हैं, आपने trial में पैसे दे दिए तो सेलेक्ट हो गए, ऐसा भी नहीं होता। आपको football खेलना आना भी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल मुंह उठाए और चले गए, ऐसा भी नहीं होता है। आपको football आना चाहिए, आप इतना तो आना चाहिए कि आप लगभग इसमें trial में, उनकी ट्रेनिंग में, उनके जो ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं उसमें और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। तो football आना चाहिए, तब ये मेथड काम करता है पैसा दे के। तो ऑल राइट गाइज, ये सिर्फ और सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन थी, एक मैं एक आपको इन्फॉर्म करना चाहता था कि इस तरीके से भी ये झमेला होता है football में। अगर आप लोग अफोर्ड कर सकते हो तो ऐसे तरीके से भी आप football प्लेयर बन सकते हैं। तो फिर से मैं बताता हूँ, ये हर जगह नहीं होता। मैं किसी क्लब का या किसी एकेडमी का नाम नहीं बताना चाहता क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसाइज में हो जाएगा, तो इसीलिए मैं किसी का रिवील नहीं करना चाहता हूँ किसी भी क्लब का, पर होता है ये लोग, आप ध्यान रखिएगा। आप लेकिन मेहनत करिए, अच्छी मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली आपको एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो लोग खुद आपका गेम देखेंगे, आपको खुद ही सिलेक्ट करेंगे बिना किसी कॉस्ट लिए, वो भी उसके अलावा आपकी सैलरी तक फिक्स कर देंगे आपको खेलने के लिए। तो ऑल राइट गाइस, यही था वीडियो, सिर्फ इन्फॉर्मेशन थी। तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.